हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज करियर से रिलेटेड हम बातें करेंगे और आज हम क्लियर करेंगे कि हर हृदय रोग विशेषज्ञ या cardiologist कैसे बनते हैं, इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, कमेंट कर रहे थे, तो एक मैं मोटे तौर पे आ, बता देता हूँ, ये उनके भी डाउट क्लियर हो जाएंगे। बहुत सारे पेरेंट्स होते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि हमारे देश में डॉक्टर बनने के आ, प्रोसेस क्या है। तो एक बहुत लंबा प्रोसेस है और बहुत डिफिकल्ट है यार, इतना आसान नहीं है डॉक्टर बनना। तो रिस्पेक्ट द doctor, doctor का हमेशा रिस्पेक्ट करो। वो बहुत मेहनत से पढ़ाई करते हैं और बहुत ज़्यादा डेडिकेशन और हार्ड वर्क करते हैं, तब जाके एक अच्छा डॉक्टर बनते हैं। देखो कार्डियोलॉजी क्या होती है, तो कार्डियोलॉजी एक ब्रांच है जिसमें हम हार्ट से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ाई करते हैं, तो उस ब्रांच को हम कार्डियोलॉजी बोलते हैं। अब अगर आप हार्ट के जो डॉक्टर बनेंगे, जो दिल के डॉक्टर बनेंगे, तो वो जो है बेसिकली दो टाइप के डॉक्टर आते हैं, एक है cardiologist, एक है cardiac surgeon. तो cardiologist क्या होता है? Cardiologist जैसे हार्ट अटैक हुआ, ब्लड प्रेशर हुआ, ये सारी चीज़ें हार्ट से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड ये ट्रीटमेंट करता है बंदा, बट इसको भी हार्ट से रिलेटेड नॉलेज होता है। और एक होता है कार्डिक cardiac surgeon. तो cardiac surgeon क्या करता है? Open heart surgery, bypass heart surgery, heart transplantation. तो ये जो हार्ट की जो सर्जरी है वो इसमें इन्वॉल्व होता है। और ये कहाँ से बनते हैं? ये यहाँ से बनते हैं। और ये जो चीज़ होती है वो अल्टीमेटली, देखो मैं बताता हूँ ये कहाँ से डिसाइड हो जाता है और कैसे बनता है। देखो डॉक्टर कैसे बनते हैं, इस चीज़ को अगर ये बहुत सारे पेरेंट्स हमारे वीडियो देख रहे होंगे तो मैं उनके लिए यही बताऊंगा कि एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए सबसे पहले अगर आपके पास बच्चा है तो नाइन्थ और टेंथ, नाइन टेंथ से ही आप अलर्ट हो जाइए, ठीक है। नाइन टेंथ से ही फाउंडेशन का कोर्स करा दीजिए, फाउंडेशन कोर्स। अगर नाइन टेंथ से आप शुरू से अलर्ट रहोगे, आपके बेस मजबूत रहेंगे, तो आप जाके आगे कंपटीशन क्रिएट कर पाओगे, क्योंकि आगे का जो मेन कंपटीशन है वो है नीट यूजी, ठीक है। नीट यूजी जो है वो बहुत डिफिकल्ट एग्जाम है हमारे देश में, और इसमें लगभग मान लो आ, इस इस टाइम इसमें मान लो कि forty forty thou forty four thousand जो है, forty four thousand government MBBS seat है, गवर्नमेंट एमबीबीएस इसमें सीट है। तो बच्चे कितने बैठते हैं? पंद्रह से सोलह लाख स्टूडेंट इसमें बैठते हैं। तो यार अगर पंद्रह से सोलह लाख स्टूडेंट बैठते हैं और गवर्नमेंट में फोर्टी फाइव थाउजेंड या अभी कुछ और भी सीटें बढ़ी हैं, तो इतना तो आसान नहीं है ना यार।
आना, बाकी सारे तो स्टूडेंट बेकार मतलब प्राइवेट में जाएंगे या और भी मेडिकल एग्जाम होते हैं उसमें चले जाएंगे। तो देखो, अगर ये एग्ज़ाम क्रैक कर लेते हो और कोई गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो तुम एक अच्छा डॉक्टर बन गए बहुत कम पैसे में, बहुत सस्ते में। यार हमारे देश में मतलब ऐसे ऐसे कॉलेज हैं जो इतने कम फीस में एमबीबीएस आपको करा देंगे कि आप मतलब कहोगे कि हाँ यार देश हमारे लिए कितना किया है। तो वो तभी हो पाएगा जब आप अच्छे क्वालिटी वाले होगे ना, क्वालिटी वाले लोग होगे, ये नीट एग्जाम क्रैक करोगे तब। और ये तभी क्रैक कर पाओगे जब आप नाइन्थ टेंथ से अलर्ट रहोगे। बहुत सारे मान लो बच्चे हैं जिनका नाइन्थ टेंथ में नहीं हो पाया, तो अब वो इलेवंथ और ट्वेल्थ में, इलेवंथ और ट्वेल्थ में उनको पीसीएमबी रखना पड़ेगा, पीसीबी रखना पड़ेगा, पीसीएमबी नहीं। तो बहुत सारे लोग दोनों रख लेते हैं, पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ना पड़ेगा। और ये जो इलेवन ट्वेल्थ है यही बैकबोन है, यही पूरा बेस है आपको अच्छा डॉक्टर बनाने का। अगर आपका इलेवन ट्वेल्थ बेकार हो गया, कॉन्सेप्ट बेकार हो गया, खराब इंस्टीट्यूट में पढ़ लिए या आपको आपने ध्यान नहीं दिया, तो एक अच्छा डॉक्टर या इंजीनियर बनना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है आगे। तो यहाँ से फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ने के बाद क्या होगा कि अब आप नीट का एग्जाम दोगे। तो जब नीट यूजी का एग्जाम, अंडर ग्रेजुएट एग्जाम दोगे, तो बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ के बाद ही निकाल लेते हैं। तो ऑन एन एवरेज बच्चों की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ के बाद नहीं निकाल पाते हैं, तो ड्रॉप करते हैं, वो तैयारी करते हैं एक से दो साल। ये जो मैं टाइम लिखा हूँ एक एवरेज बच्चे का टाइम है। मैं बहुत सारे बच्चे तो ट्वेल्थ के बाद ही निकालेंगे, तो उनका एक दो साल बच गया, ठीक है। तो एवरेज को लेके चलते हैं ना। तो यहाँ से अगर आप नीट ये वाला एग्जाम क्रैक कर लिए, नीट यूजी इंडिया लेवल पे, तो आप डॉक्टर बन गए। जब आप डॉक्टर बन गए तो आप को मिलेगा ग्रेजुएशन की डिग्री, एमबीबीएस में एडमिशन। एमबीबीएस बेसिकली 4.5 ईयर का है, प्लस वन ईयर मैंडेटरी इंटर्नशिप होता है, आ, आ, जो कि हॉस्पिटल में आपको देना पड़ता है, और लगभग कुल मिला के 4.5 ईयर के आपके टाइम इसमें लग जाता है। लास्ट वन ईयर में depending upon the government college और यूनिवर्सिटी, मतलब उस पर कि आपको कितने लास्ट वन ईयर में पैसे मिलते हैं जब आप हॉस्पिटल में टाइम लगाते हो, तो वो पंद्रह हज़ार से लेके सोलह हज़ार, अठारह, बीस तक ऐसा मिल सकता है आपको, डिपेंडिंग अपॉन कॉलेज। अब यहाँ से अगर आप अच्छी पढ़ाई कर लिए तो डॉक्टर तो आप यहीं बन गए, बट उसके बाद आ, एक, अगर आप आ, और ज़्यादा स्पेशलाइजेशन चाहते हैं तो आपको एमडी या एमएस करना पड़ेगा। तो ये जो लास्ट के वन ईयर होता है एमबीबीएस की लास्ट के वन ईयर, बहुत सारे बच्चे वहीं डिसाइड कर लेते हैं कि हमें न्यूरोलॉजिस्ट बनना है, हार्ट cardiologist बनना है, या तो क्या बनना है, फिजिशियन बनना, सर्जन बनना है, लास्ट के वन ईयर में वो डिसाइड कर लेते हैं, उनकी तैयारी वो सोच लेते हैं और वो तैयारी भी करना स्टार्ट कर देते हैं। बहुत सारे बच्चों का नीट पीजी एक साल में क्लियर नहीं होता तो दो साल भी लग जाता है। तो यहाँ पर जो नीट यूजी जो एग्ज़ाम है, इस एग्ज़ाम में गवर्नमेंट कॉलेज मैटर रखता है, ठीक है। मेन चीज़ है गवर्नमेंट कॉलेज अच्छा मिल जाए मैटर रखता है। लेकिन अगर नीट पीजी आप क्रैक कर लिए, तैयारी कर लिए, तो इसमें कॉलेज मैटर नहीं रखता, इसमें ब्रांच मैटर रखता है, ठीक है। तो यहाँ से ये तीन साल की हॉस्पिटल में ट्रेनिंग प्रोग्राम है और उसके बाद आप यहाँ से एमडी, यहाँ से मास्टर ऑफ सर्जरी की जो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री आपको आ, मिल जाएगी। और ये यहाँ पे आपको अच्छे पैसे मिलते हैं यार, ठीक है। अच्छे पैसे बोले तो कितना, मतलब अस्सी हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक यहाँ पे आपको मिलता है। और ये अस्सी से एक हज़ार रुपये अलग अलग यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है, लाइक ए एम यू है, मौलाना आज़ाद है, ए बी एच यू है, तो इसमें अच्छे पैसे मिलते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ठीक है। और आपको कितनी अच्छी बात है, देखो गवर्नमेंट, भारत गवर्नमेंट कितना करती है डॉक्टरों के लिए। इस स्टेप पे देखो आपको पूरे दिन हॉस्पिटल में बिताना पड़ेगा, आपको पैसे भी मिलेंगे, आपकी ट्रेनिंग भी चल रही है, आपको डिग्री भी मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको तीनों चीज़ मिल रहा है और इसलिए कहते हैं कि आ, मतलब जो अपने देश के लिए सर्विस देना चाहिए। बहुत सारे डॉक्टर इतना सब अचीव करने के बाद भी कनाडा, यूरोप या इधर माइग्रेट कर जाते हैं पैसे के लालच में। मेन चीज़ वही होता है, या एक्सपोजर उनके लिए। बहुत सारे मेरे बच्चे एम्स और एफ एम सी में बहुत अच्छे बच्चे हैं जो विदेश में भी चले गए। तो हम तो मोरल वैल्यू देते हैं यार, हम तो उनको समझाते हैं यार कि अपना देश सबसे अच्छा है। चलो <clears throat> अब यहाँ से एम डी या एम एस हो गया, तो अब आगे इसमें बहुत कम लोग, अस्सी परसेंट लोग लगभग इस, इसको, इसको नीट पीजी देते हैं। बहुत कम लोग बच्चे जो बचते हैं। नीट तीसरा एग्जाम है जो सुपर स्पेशलिटी का है, नीट एसएस। नीट एसएस क्या होती है, तो वो नीट एसएस बेसिकली तीन साल की ये भी एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है और इसमें आपको डॉक्टरेट ऑफ मेडिसिन, तो एक अलग से स्पेशलाइजेशन है डॉक्टरेट ऑफ मेडिसिन, ये बहुत कम लोग करते हैं। और इसको करने के बाद आपसे तीन से चार लाख रुपए या इससे भी ज़्यादा करोड़ों में भी डिपेंडिंग अपॉन आपके अच्छी सैलरी मिल सकती है। तो फाइनली ये तो फिजिशियन और सर्जन दोनों के लिए अवेलेबल है। यहीं से आपको डिसाइड हो जाता है आप फिजिशियन बनोगे कि सर्जन बनोगे। तो ये वीडियो कहने का मतलब ये है कि ये सब तो एक डिग्री की बातें हैं, और फाइनली अगर मैं बात करूँ कि एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए तो आपको प्रैक्टिकल होना पड़ेगा यार। प्रैक्टिकल मतलब क्या, आप जि, जिस पेशेंट का इलाज कर रहे हो उस पेशेंट का बेहतर तरीके से इलाज करो, वो खुश होके जाए, वो आ, मतलब आ, अच्छा होके जाए, तो वो आपको बीस लोगों को और बताएगा कि हाँ यार डॉक्टर साहब बहुत ही अच्छे हैं।
ठीक है। और मतलब आप ऐसे इलाज करते हो, सौ पेशेंट आए और ऐसा ट्रीटमेंट करते हैं कि उसमें से पंचानवे मर गए, तो जो पाँच बच गए वो आपकी वजह से थोड़ी बच गए, आपका तो परफॉर्मेंस वो आप आ, आ, क्या है, एक अच्छे डॉक्टर नहीं बन पाओगे यार ऐसे। तो मेन चीज़ है क्या है, पेशेंस होना चाहिए डॉक्टर के पास, एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, हैंडलिंग एबिलिटी होना चाहिए, पेशेंस को कैसे हैंडल कर सकते हो, और ये सारी चीज़ें आपके पास एक अच्छी क्वालिटी डेवलप करनी पड़ेगी एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए। तो आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो इसको आप अपने पेरेंट्स जो डॉक्टर बनाना चाहते हैं बच्चों को, उनके साथ इसको शेयर करो और बी हैप्पी और मोटिवेटेड रहो, एनर्जेटिक रहो। Thanks for watching this video, thank you.